दुनिया भर का साहित्य फिल्मे और तस्वीरे प्यार की कहानियों से भरी पड़ी है परिंदे नदी और हवा को तो कोई नहीं रोख सकता लेकिन दो मुलकों के बीच इंसान की बनाई सरहदे दो प्यार करने वालों को जरूर रोख देती है बले ही भारत पाकिस्तान के बीच बटवारे के बाद दोनों देशों के बीच बॉर्डर बन गया हो लेकिन सच्चा प्यार करने वालों ने इन सरहदों को मिटा दिया वो कहते हैं ना कि प्यार की कोई सीमा नहीं होती बॉलिवुड में बनी गदर एक सच्ची प्रेम का था वीर जारा जैसी मूवी एक अच्छा उधारन है इन दिनों सीमा हैदर और सच्चिन की लव स्टोरी सुर्खियों में हैं आज हम बात करेंगे भारत पाकिस्तान के शादशुदा जुड़ों के बारे में जो इससे पहले सुर्खियों में आ चुके हैं दो जनवरी 2023 को दोनों का निकाह हुआ लेकिन पहली बार दोनों एक दूसरे से मिले 138 दिन बात यानी 10 मई 2023 को यहां तक कि दोनों का निकाह भी बिना मिले ही हुआ था 10 मई से पहले कभी अरूज भारत ना आई थी और ना ही मुझ मिल कभी पाकिस्तान गया था लेकिन दोनों को मिलाने में कोरोना लॉकडाउन का बड़ा हाथ रहा दरअसल दुलहे के दादा पाकिस्तान से भारत एक रिष्टेदार की शादी अटेंड करने आये थे उसी दोरान ये रिष्टा फिक्स हुआ लेकिन वीजा नहीं मिलने के कारण शादी में देरी हुई दुलहन को भारत लाने में कुछ अर्चनों का सामना करना पड़ा लेकिन केंद्रिय मंद्री गजिन सिंग शिखावत की मदद मिली लिहाजा दुलहन अपने सुस्राल भारता पाई और अब हम बात करेंगे पाकिस्तान की ऐसी दुलहन जिनोंने ना भारतिय लड़के से शादी की बल की राजस्तान पंचाय चुनाव में इतिहास रचा प्रदेश में पहली बार पाकिस्तान मूल की रहने वाली महीला नीता जो 2020 में सरपंच बनी नीता ने अपनी बारवी तक की पढ़ाई पाकिस्तान के सिंध में पूरी की उसके बाद वै अपनी बहन और मा के साथ भारत लोटाई लेकिन उनके पिता और भाई अभी भी पाकिस्तान में ही रहते हैं उन्होंने अजमेर के सोफिया कॉले से बीए की पढ़ाई पूरी की निता 18 साल के बाद पाकिस्तान से लोटी थी 2011 में उनकी शादी पुन्य प्रताप करन के साथ हुई निता को 8 साल के लंबे इंतजार के बाद भी भारतिय नागरिता नहीं मिली थी इन दिनों सीमा हैदर और सचिन की लव स्टोरी सुर्खियों में हैं पब जी खेलते हुए सीमा हैदर सचिन मीना को अपना दिल दे बैठी इसके बाद दोनों को प्यार का परवान चड़ा तो दोनों कैई घंटों तक फोन पर बाते करने लगे सीमा हैदर की पाकिस्तान के ही रहने वाले गुलाम हैदर से 2019 में शादी हुई थी इससे उनके चार बच्चे हैं और अभी बच्चे मा के साथ भारत आये हुए हैं सचिन मीना के बरिवार के साथ अभी बच्चे खुश है